हम रुख कर रहे हैं इस वक्त सारंगपुर पर, जहां हमारे संवाददाता सलमान अली नगर पालिका अधिकारी विनोद गिरजे से विभिन्न पहलुओं पर चर्चा कर रहे हैं। आइए देखते हैं विनोद गिरजे ने क्या कुछ कहा।
नमस्कार, आप देख रहे हैं dastak live और मैं हूं सलमान अली। आज हमारे साथ खास बातचीत करने के लिए मौजूद है सारंगपुर नगर पालिका के मुख्य नगर पालिका अधिकारी विनोद कुमार गिरजे। कोरोना का काल रहा, कोरोना के काल में किस तरह से नगर पालिका के कर्मचारियों ने और नगर पालिका के अधिकारियों ने प्रशासनिक अधिकारियों के साथ कैसे निपटा गया, आज इसी विषय पर चर्चा होगी। तो सबसे पहले तो उनका परिचय करा दूं, सारंगपुर के ही निवासी हैं और सारंगपुर नगर पालिका में एक छोटे से पद से लेकर आज मुख्य नगर पालिका अधिकारी तक पहुंचे हैं। तो इस पर क्या कहेंगे? सबसे पहले कैसा लग रहा है सारंगपुर के रहे, सारंगपुर में ही सीएमओ बने आज?
वैसे मैं सारंगपुर का निवासी है और सारंगपुर की जनता के लिए मैं जितना कर सकता हूँ उतना मेरे लिए कम है। मेरे सौभाग्य की बात है कि मैं सारंगपुर की जनता का सेवक यहाँ पे बना हूँ। जैसा कि आपने देखा है कि पिछले मार्च से लगा के मई तक अधिकतर जो समय निकला वो कोरोना वैश्विक महामारी का निकला है। वो उसके संबंध में मैं बताना चाहूँगा कि <clears throat> जो कोरोना महामारी थी, एक वैश्विक महामारी थी, इसने सभी को जो इस भयावह स्थिति पैदा कर दी थी। इसमें हमने वरिष्ठ अधिकारियों के मार्गदर्शन में कलेक्टर साहब जो जिला राजगढ़ के नीरज कुमार सिंह जी, मेरे वरिष्ठ अधिकारी अनुविभागीय अधिकारी राकेश मोहन जी त्रिपाठी एवं हमारे जो नगर पालिका के प्रशासक सौरभ वर्मा जी है, उनके निर्देशन में और मेरी जो टीम है उन, उन्होंने मेरे साथ कंधे से कंधा मिलाकर काम किया है। पूरी कोरोना महामारी में हमने जैसे जैसे समय समय पर शासन की जो जो गाइडलाइन मिली है उसका पालन करवाया है। पालन नहीं कर, करने वालों के ऊपर हमने चालानी कार्रवाई भी की है। लगभग लगभग हमने 625 लोगों पर चालानी कार्रवाई करके एक लाख सत्तर हज़ार रुपये की वसूली भी की है। एवं जैसे जैसे कोरोना की जो भयावह स्थिति आती गई थी, जैसे आप लोगों को सब मालूम ही है, उसमें हमने मेरे साथियों ने कंधे से कंधा मिलाकर उसका साथ दिया है। समय समय पर वार्डों में सैनिटाइजर करवाया है, कंटेनमेंट क्षेत्र हमने बनवाया है। कोरोना पॉजिटिव मिलने पर कंटेनमेंट क्षेत्र के रहवासियों को वहाँ पे हमने ड्यूटी लगाकर पानी की सप्लाई, साथ साथ उनके यहाँ सामग्री की सप्लाई के लिए भी हमने कर्मचारियों की ड्यूटी लगाकर वहाँ पे उनको सुविधाएं प्रदान की गई है। साथ ही मेरा अधिकारी जो मैंने अभी पहले नाम बताया, उनके मार्गदर्शन में मैंने उन काम किया है। और जैसा कि <clears throat> अस्पताल में जो पेशेंट भर्ती हुए थे, लगभग लगभग मुझे पता है कि मैंने सात से आठ अंत्येष्टि भी यहाँ पे करवाई है, क्योंकि कोरोना काल में यहाँ भर्ती हुए थे, उनकी डेथ हो गई थी। तो उस डेथ के कारण मुझे जैसे ही बीएमओ साहब से सूचना मिलती और उसके लिए मैं लकड़ी कंडे की व्यवस्था करके शमशान स्थल पर मैं खुद स्वयं जाकर, मतलब मैं किसी के भरोसे नहीं, मैं खुद स्वयं जाकर मानवीयता के आधार पे जो कोविड पेशेंट की मृत्यु हुई है उनको मैं खुद स्वयं जाकर उनके मेरी समक्षता में उनकी अंत्येष्टि कराई है। और मैं ईश्वर से यही प्रार्थना करता हूँ कि ऐसी भयावह स्थिति कभी जीवन में नहीं आए और जो लोग अपने कोरोना के काल में जिनकी मृत्यु हो गई है उनके परिवार को मैं ढांढस बंधाने की कामना करता हूँ तथा उन पे जो व्रज वज्रपात हुआ है उसकी भी मैं उनको उनके जो वज्रपात हुआ है उनको मैं मेरा शब्द नहीं है कि क्या कह सकता हूँ, पर ऐसा ईश्वर से मैं प्रार्थना करता हूँ कि ऐसा एक कहर कभी नहीं आए। और मैं इस नगर सारंगपुर के लिए जितना मैंने किया उतना मैंने कम है। मुझे सौभाग्य की बात है कि मैं यहाँ का सेवक बना। धन्यवाद।
एक सवाल और विनोद जी, जिस तरह से दूसरी लहर आई, मुख्यमंत्री की अगर हम बात करें, तमाम प्रशासनिक अधिकारियों की बात करें, चाहे देश के प्रधानमंत्री की बात करें, दूसरी लहर बड़ी चिंताजनक थी, उससे कैसा निपटा गया? क्या क्योंकि इस बार अहम भूमिका मानी जाए, नगर निगम और नगर पालिका अधिकारी कर्मचारियों ने अहम भूमिका निभाई।
ये बात बिल्कुल सही है कि जो दूसरी लहर थी वो भयावह थी, उससे तो मैं खुद डर गया था, पर मुझे मेरे जीवन की चिंता नहीं थी, मुझे मेरे नगर की चिंता थी, मेरे नगर के रहवासियों की चिंता थी। तो दूसरी लहर में मैं कलेक्टर साहब के निर्देशन में, हमारे एसडीएम साहब हैं उनके निर्देशन में, यहाँ के जो सोशल सामाजिक संस्थाएँ उनके साथ मिलकर मैंने दूसरी लहर के साथ भी यहाँ पे काम किया है, उनसे निपटा है। और वो लहर इतनी खतरनाक थी कि मैंने आपको बताया कि उस लहर से मैं भी डर गया था, पर शासन की जो गाइडलाइन थी उसका हमने नगर नगर पालिका ने, राजस्व विभाग ने, पुलिस प्रशासन ने, इन सब के सहयोग से हमने उसका पालन किया। लोगों को मास्क लगवाए, मास्क का वितरण भी किया, सैनिटाइज़र लग भी दिए हमने। सैनिटाइज़र के साथ साथ उनको सोशल डिस्टेंसिंग बनाए रखने के लिए समय समय पर हमने मुनादी के माध्यम से स्वयं स्वयं प्रत्यक्ष में जाके भी हमने लोगों को समझाया, समस्त दुकानदार भाइयों को समझाया, साथ ही समस्त गणमान्य नागरिक जितने भी नगर के थे उनको समझाया, जितने भी सामाजिक संस्थाएँ थी उनको भी इस बारे में समझाया, बीमारी के बारे में बताया और इससे कैसे बचना है उसके बारे में हमें बताया। वैसे तो इसमें यही था कि कोरोना महामारी जो है इसमें मास्क लगाएँ, मास्क के साथ साथ सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें, हाथों को अपने बार बार धोएँ और शासन की जितनी भी जो गाइडलाइन आई है उसका हमने सेंट परसेंट यहाँ पे पालन कराया गया। नहीं मानने वालों के पा के ऊपर जैसे कि आपने अभी हमने बताया था कि लगभग 625 या साढ़े छः सौ लोग व्यक्ति थे, उनको ऊपर हमने चालानी कार्रवाई भी की, एक लाख सत्तर हज़ार की हमने वसूली भी की है।
तीसरी लहर की जिस तरह से तैयारी हो रही है, क्या तीसरी लहर की तैयारी आप लोगों ने भी कर ली है?
तीसरी लहर से जो तैयारी है उसमें तो वैसे मैं आपको बताना यही चाहता हूँ कि तीसरी लहर में शासन के जो भी निर्देश आएंगे उसका हम पालन करवाएंगे और सख्ती से पालन कराएंगे।
आगामी समय में बरसात होने वाली है, किस तरह की सफाई को लेकर तैयारियां नगर में की जा रही हैं?
ये आप सबको पता ही है कि वर्षा ऋतु आने वाली है और वर्षा ऋतु में जो आपदा प्रबंधन है उसके नियम के अनुसार हम काम कर रहे हैं। हमने नगर के समस्त बड़े बड़े नाले नाली इनको जेसीबी के माध्यम से, हमारे कर्मचारियों के माध्यम से उन बड़े बड़े नाले नालियों की हमने सफाई करा दी गई है। साथ ही बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों का हमने दौरा कर लिया है कि जहाँ जहाँ बाढ़ आती है, जहाँ जहाँ डूब क्षेत्र है, उन सभी क्षेत्रों का हमने दौरा करके जितने भी डूब क्षेत्र है उनको चिन्हित कर लिया है। वहाँ के लोग जो प्रभावित होंगे उनको कहाँ पे ठहराना है इसकी भी हमने तैयारी कर ली है। मेरा पूरा अमला अलर्ट है। गोताखोरों से भी हमने मोबाइल नंबर लेके रख लिए हैं। अगर जैसी भी स्थिति होगी उस स्थिति से हम निपटने के लिए तैयार हैं।
तो ये थे हमारे साथ नगर पालिका के मुख्य नगर पालिका अधिकारी विनोद कुमार गिरजे। उन्होंने बताया आगामी जिस तरह से तीसरी लहर चाहे कोरोना की हो चाहे बरसात की आपदा की हो, सबसे निपटने की पूरी तैयारी कर ली गई है। कैमरा पर्सन सिंधु सोलंकी के साथ सलमान अली, dastak live, सारंगपुर।